आज बनाते हैं बेसन से एकदम टेस्टी और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी। इसे आप चाहें तो ढोकले की तरह खा सकते हैं या इसे आप हल्का सा सौटे करके ना अपने मनपसंद चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इस हेल्दी सी रेसिपी को। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ बेसन। तो दो कप बेसन मैंने एक मिक्सिंग बोल में ले लिया है। अब इसमें आधा कप या थोड़ा सा ज़्यादा भी आप दही ले लें। ये जो दही है ना, थोड़ा खट्टा दही है। अगर आप इसमें खट्टा दही इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें एक कप के करीब। अब इसमें आधा छोटा चम्मच मीठा सोडा डाल दें, यानी कि बेकिंग सोडा। अब इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से फेंट लेंगे। ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। एक गाढ़ी कंसिस्टेंसी का हमने बैटर तैयार करना है। देखिए मैंने इसको बहुत ही अच्छे से फेंट लिया है। अब इसे ढक कर करीब आधे घंटे के लिए छोड़ दें। देखिए अभी आधा घंटा हो चुका है इसे रखे हुए। हल्का सा ये फूल भी गया है क्योंकि इसमें हमने मीठा सोडा डाला था। अब इसमें आधा छोटा चम्मच साइट्रिक एसिड डाल दें, नहीं है तो एक चम्मच नींबू का रस आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच या दो चम्मच आप इसमें चीनी डाल दें। आधा छोटा चम्मच नमक डाल दें। और ये है चिली फ्लेक्स। देखिए अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल करें, ये तीखा नहीं होता है। नहीं तो आप हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से इसे फेंट लें। अब एक थाली में ना हल्का सा घी या तेल लगाकर फैला लें इस तरीके से। अब इस मिक्सचर को हम इसमें डाल देंगे। और इसको स्टीम करने के लिए ना मैंने एक कढ़ाई में दो ग्लास पानी डालकर गर्म होने को रख दिया है। इस बैटर को हमने स्टीम करके बनाना है। इसके ऊपर देखने में ये अच्छा लगे इसके लिए मैंने चिली फ्लेक्स ये स्प्रिंकल कर दिया है। चलिए इधर जो हमने पानी रखा था ना वो भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब इस थाली को इसमें रख देंगे और गैस का फ्लेम जो है ना वो लो से मीडियम के बीच में करें और इसे ढक कर करीब बारह से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। बीच में आप चेक कर लें, अगर थोड़ा बहुत कच्चापन रह गया है तो दो तीन मिनट के लिए और छोड़ दें। देखिए पूरे पंद्रह मिनट मैंने इसे स्टीम किया है और ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गया है।
पाँच मिनट के लिए इसको हम रेस्ट करने देंगे। उसके बाद इसे हम अपने मनपसंद साइज में कट कर लेंगे। देखिए, आपको काटने से भी अंदाज़ा लग रहा होगा कि कितना अच्छा ये स्टीम हुआ है। इसे कट करने के बाद ना आप चाहें तो पैन में थोड़ा सा तेल डालकर राई, करी पत्ता, हरी मिर्च डालकर इसको आप हल्का सा सौटे कर सकते हैं और अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे आप गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं। देखिए कितना जालीदार बनकर तैयार हुआ है। ढोकले जैसा सॉफ्ट नहीं है, लेकिन ये फिर भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए थोड़ा सा मैं इसको ढोकले की तरह सर्व कर रही हूँ। तो इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा तेल डाल दें, एक चम्मच। गर्म हो जाए तो थोड़ा सा हींग डाल दें और थोड़ा सा राई डाल दें। राई नहीं है तो इसमें काली सरसों डाल दें, करी पत्ता डाल दें थोड़ा सा और दो से तीन हरी मिर्च डाल दें। हल्का सा इसे चला लेंगे। हल्का सा चलाने के बाद ना अब इसमें एक कप के करीब पानी डाल देंगे। थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच से भी कम नमक डाल दें और दो चम्मच के करीब चीनी डाल दें। बस चीनी घुलने तक इसे हमने पका लेना है। जब चीनी अच्छे से घुल जाए तो गैस का फ्लेम बंद कर दें और थोड़ा सा इसको रेस्ट करने दें। इसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए उसके बाद इसे हम ढोकले के ऊपर डालेंगे। देखिए इस चाशनी को इसमें डालने के बाद ना करीब एक दो घंटे के लिए आप फ्रिज में रख दें। उसके बाद इसे आप ठंडा ठंडा सर्व करें। तो इतना ही मैंने इसको ढोकले की तरह सर्व किया है और बाकी का जो ये मैंने बचाया है ना, इसको मैं हल्का सा सौटे करूँगी कढ़ाई में। थोड़ा सा तेल, सरसों, करी पत्ता डालकर, थोड़ा सा चाट मसाला डालकर अपने मनपसंद चटनी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.